question 1 round each of the following numbers to the nearest 10 students हमने इन numbers को जो 10 में है उनको round off करना है तो इसको हम समझते है part यह है question 1 का 36 अब students जब भी हमने round off करना है तो यहाँ पर जैसे nearest 10 बोला है तो 10 की place में क्या गया 3 आ गया तो students जो इन्होंने place बोली है उससे जो पहले वाली place है उसमें देखना है कि उसमें जो digit है वो 5 या 5 से बड़ा है तो हम क्या करेंगे जो 10 प्लेस में digit है उसको उसमें हम 1 add कर देगे अगर यह number छोटा है तो हम क्या करेंगे उसको जो number है उससी में रहने देंगे जैसे example के तौर पर इसको ले लेते हैं example के तौर के समझ लेते हैं अब यसे यह के 5 से बड़ा है तो 6 is greater than 5 तो हम क्या करेंगे यहाँ पर जो 10 प्लेस में जो digit होगा उसमें 1 add कर देगे यहाँ से यहाँ पर 3 है तो यहाँ पर 1 add कर रहे हैं तो यह मारे पास बन गया 40 ठीक है अगर suppose यहाँ पर मारे पास होता 32 तो students यहाँ पर 1 space हमने 10 में जो है उसको nearest 10 करना है अब यहाँ पर कितने 2 है तो 2 is smaller than 5 ठीक है तो हम क्या करेंगे जो यह number है वो as it is रहेगा 3 और 2 की जगा क्या लगज़ेगा 0 ठीक है अब हम इस question को करते है इसको करना कैसे है यह हम देखते है question 1 part A जैसे हमने करना है 36 तो students हम लिखेंगे in 36 the ones digit अब हमने 10 को round करना है तो हम ones digit को देखेंगे the ones digit is 6 अब 6 के है यह greater than 5 है तो greater than 5 कर दिया हमने तो so the required rounded number अब rounded number क्या होगा यहाँ पर यह wording आपने लिखने है number यह पूरा लिखने है मैं shortcut में लिखने हूँ is अब यहाँ पर greater than 6 है तो हम क्या कर देंगे जो 10th place पर digit है 3 है इसमें 1 add कर दिया है तो बन गया 40 तो इसका अंसर मारा क्या गया 40 अब पार्ट B यह है 173 अब हमने क्या करना है 10th place को round करना है ठीक है अब 10th place में क्या है digit 3 है तो हम लिखेंगे in 173 the one's digit is 3 अब 3 यह क्या है is smaller than 5 तो so अब यह क्या होगा smaller than 5 है तो जो digit है 10th place में वही रहेगा ठीक है so the required rounded number is 170 now part C 3869 अब student हमने इसको करना है तो हमने पहले one's place का digit देखना है 9 है यह क्या है greater than 5 है तो यहाँ पर क्या होगा जो 10th place में digit है 6 उसमें 1 आट कर देंगे पहले हम वर्डिंग लिख लेते हैं 3869 the one's digit is 9 जो क्या है is greater than 5 so the required rounded number is तो अब यह क्या है बने का है यहाँ पर greater है यह तो यहाँ पर क्या होज़ेगा one add कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या होज़ेगा one add कर रहे हैं तो होज़ेगा three eight seven zero part d one six three seven eight अब in one six three seven eight यह seven पर one's का digit देखना है the one's digit is eight जो क्या है greater than five है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर seven में one add कर देंगे so the required rounded number is क्या होगा यहाँ पर one add हो गया तो बन गया one six three eight zero now question two question two में है round each of the following numbers to the nearest hundred अब student hundred का देखना है हमने अब जैसे part A है हमारे पस eight one four अब student hundred का हमने change करना है इसको हमने round करना है तो हम क्या करेंगे इससे पहले वाले digit के है one तो हम tenth place में देखेंगे कौन सा digit है तो हम लिखेंगे यहाँ पर in eight one four अब student है यहाँ पर हम one's digit देख रहे थे तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे ten's digit the ten's digit is क्याए one यह क्या है smaller than five तो students क्या होगा जो eight है वो वही रहेगा ठीक है और यहाँ पर zero zero लग जाएगी so the required rounded number is eight hundred now part b part b इसको यहाँ कर लेते हैं part b को part b के है हमारे पास one two five four हमने hundred place को round off करना है तो हम लिखेंगे अब यहाँ पर क्या है five है in one two five four the ten's digit is इस क्या है five ten's digit में five है जो हमने करना होते है राउंड उसके पहले वाले डिजिट देखना है अब five क्या है is equal to five अब मैंने आपको उता है तो five होने चाहिए यह उससे बड़ा होना चाहिए तो हम क्या कर देंगे जो जिसको में राउंड अफ करना है उसमें वन एड कर देंगे तो इसमें वन एड कर देना है so the required rounded number is अब यहां पर क्या हो वन एड हो गया one three double zero जो यहां पर right side में digit है न वो उन में वो zero में convert हो जाएंगे पर left side का digit आपने as it is तोरना है c करके देखते है c है मारा 43126 अब 100 का हमने change करना है ठीक है तो 10th place में क्या है 2 तो हम लिखते है in 4,3,1,2,6 the 10th digit is is कितना है 2 तो यह क्या है is smaller than 5 तो यहां पर one में कोई change नहीं करेगे तो as it is यही नमबर लिखेंगे पर जो यहां पर right side में digit है वो क्या हो जाएगे 00 में convert हो जाएगे तो हमके लिखेंगे so the required rounded number is 43100 ठीक है part D 98165 हमने one को round off करना है तो हमने 10th digit देखना है in 98165 the 10th digit is कितने है 6 अब यह कहा है is greater than 5 तो हम क्या करेंगे 100 पेस को जिसको change करना है उसमें one add कर देंगे तो यह कहा है 98200 तो यहां पर कहेगा so the required rounded number is 98200 now question 3 question 3 है round is the following number to the nearest thousand अपने हमने 1000 वारे नंबर को round करना है ठीक है तो part A 793 अब students यहां पर thousand तो thousand वारे नंबर को हमने करना है तो thousand में यहां पर क्या है 0 है ठीक है यहां पर क्या है 0 है तो हम कौन सा digit लेंगे 100 पेस का digit लेंगे क्यूंब यहां पर कुछ नहीं है तो यहां पर हम यहां पर one add कर देंगे तो हमारे पास क्या आएगा 1000 इसको लिखते है हम लोग in 793 the hundred hundred digit is 7 जो की कह है greater than 5 है so the required rounded number is क्या हो जाएगा अब यहां पर hundred को देखने ना thousand में करने हमने thousand में change करने है तो यहां पर क्या जाएगा यहां पर 7 है तो यहां पर one add हो जाएगा और आपको पताये था जो right side वाले सारे digit जो है वो 0 में convert हो जाएगे 1000 आगया part b 4826 अब हमने यह thousand का इस नंबर को convert करने है one stands hundred thousand इसको हमने round करने है तो इसके पहले digit क्या है 8 है तो in 4826 the hundred digit is 6 क्या है 8 जो की क्या है greater than 5 है अब हम क्या करेंगे यहां पर one add कर देंगे जिसको हमने round करने है उसको हम one add करेंगे so तो four में one add कर दिये तो उम्हारे पस क्या आगया five so the required rounded number is five अब इसके जो next जो digit है वो zero में convert जाएगे तो five thousand आगया हमारा part c one six seven one nine अब यहां पर thousand में six है यहां पर hundred place में क्या है seven यह भी greater than five है तो हम क्या करेंगे यहां पर six में one add कर जाएगे तो हमारे पस आगया seven तो अब इससे पहले बहले digit है left side उस वो as it is हमने लिखने है ठीक है यह पहले word लिख लिख लेते हैं one six seven one nine the hundred digit is क्या है seven is greater than five so the required rounded number is अब यहां पर one to as it is आजएगा six को हमने add किया है ना one six में तो यहां पर seventeen thousand यहां पर thousand आ गया now part d two eight three nine four अब हमने eight को करने है राउंड तो hundred place में किया है three तो यहां पर लिख सकते हैं in two eight three nine four the hundred digit is care three जो कि smaller than five है तो अब हमारा यहां पर है हम add नहीं करेंगे जो digit है वही रहेगा ठीक है तो लिखते हैं so the required rounded number is यह left side बढ़ा तो as it is यहां पर eight as it is रहेगा और twenty eight thousand आ गया I hope students आपको यह समझ आ रहे होंगे कि कैसे हमने round off करना है अगर फिर भी आपके कोई query है तो please आप मुझे message कर सकते हैं अब question 4 question 4 है round each of the following number to the nearest ten thousand अब student ten thousand में करना है जैसे part a लेते हैं हमारे पास है one seven five one four अब सब्सक्राइब ten thousand को सब्सक्राइब one ten hundred thousand ten thousand इसको हमने round off करना है तो इसका जो thousand place है इससे जो पहले place है इसका digit हम देखेंगे ठीक है तो यहाँ पर हम लिखेंगे in one seven five one four the thousands digit is क्या है seven जो की क्या है greater than five है ठीक है अब greater than five है seven तो यहाँ पर इसमें one add कर देखेंगे तो यह क्या बेंज़ेगा two so the required rounded number is क्या होजएगा अब यहाँ पर two बन गया तो यहाँ पर कितने digit है one two three four यहाँ पर four zeros आ गई ठीक है twenty thousand बन गया now part b two six three four zero अब students यहाँ पर ten space में क्या है one ten hundred thousand two है अब हमें thousand place में क्या है six है यह greater than five है तो हम क्या कर देंगे two में one add कर जाएगे तो यह बन गया three तो कितना आद जाएगा thirty thousand wording लिख लेते हैं two six three four zero the thousand digit is six जो कि greater than five है so the required rounded number is तो यहाँ पर three बन गया तो कितने digit है four four zeros लगी यह बन गया thirty thousand now part c three four eight nine zero अब यहाँ पर thousand की place में क्या है four है तो यह less than five है तो यहाँ पर ten thousand की place में three है तो यहाँ पर कोई change नहीं आगा as it is हम three लिख देंगे और बात में four zero लगा देंगे in three four eight nine zero the thousands digit is four जो कि less than five है so the required rounded number is यहाँ पर कोई change नहीं आगा three as it is लिख देंगे और zeros लगा देंगे तो यह बन गए thirty thousand part d two seven two six eight five I hope students आपको समझ जा रहा हुगा कि कैसे हमने round off करने है tens में कैसे tens में once place को लेना है जो जिस place को हमने round off करना है उससे पहले वाली place को लेना है जैसे hundred place को round off करना था हमने tens place को लिया thousand place को ले रहे है अब students यहाँ पर thousand place में कैसे once tens hundred thousand place में two है हमने seven को करना है तो in two seven two six eight five the thousand digit is क्या है two है तो is smaller than five तो students यहाँ पर कोई change नहीं आएगा यह as it is ही रहेगा seven so the required rounded number is अब students जो इसकी side में जो two है left side में वो as it is उतार लेंगे अब seven as it is रहेगा क्योंकि यहाँ पर thousand की placement two है जो less than five है आगे हम zero zero लगा देंगे I hope students आपको यह सारा clear हो गया होगा आपको बेहेड क्याद़iva क्योंकि नही जाएगा क्याँ три की हमें झाल भो क्या झाल आदाय